गाइस रजद दलाल ने एल्विस यादव को ओपन चैलेंज दे दिया है क्या हुआ है पूरा मेंटर मैं आपको बताता हूँ सो अगर आपने मेरी लास्ट वीडियो देखी है तो आपको पता ही होगा रजद दलाल मैकस्टन के घर चले गए थे एंड उन दोनों ने मिलके डि सबकी एल्विश यादव की तरह दस लोग नहीं लाएंगे आप वो स्टोरी देख लीजिए पाथ से छे बज़े के बीच में एक्सपेक्ट कर सकते हो मैं और नितिन चंदिला भाई मैकस्टन के घर पे होंगे चीज़े पॉजिटिव साइड में जाती हैं तो भी हमारी ओनर्शिप रहेगी अगर कुछ कॉंसिक्वेंसिज होते हैं तो वो भी हम बियर करेंगे वो भी रिस्पॉंसिबिलिटी हमारी है हम खाली दो बंदे हैं जो बानवली चीज़ हैं तीसरा हमारे साथ दूर दूर तक आस पास तक कोई नहीं मिलने अब आपने जो बंदे लाने हो वो आपकी मर्जी है आप चाहे कितने इलाव कोई उसमें प्रॉब्लम नहीं है आना हो ना आना हो वो भी आपकी अपनी मर्जी है कोई इसमें जोर जब रदस्ती नहीं है हमने अपना बता दिये कि भाई हम इतने बज़े पहुंच जाएंगे पहुंच के अपडेट करें इसके बाद एलविश यादव रजट को यह कहते है क्या हुआ भाई सिर्फ दो लोग क्यूं आ रहे हो बाइक में आ रहे हो क्या यानी कि टू सीटर में आ रहे हो क्या आप वो स्टोरी भी देखी हाँ इसके बाद रजत दलाल कहते हैं एक पचास किमी की रेस हो जाए आपकी दो सीटर और मेरी चार सीटर में उसमें भी पांच किमी से हरा दूनगा एक का दस सेट सारी ओडियंस के लगवालो और बता देना कितनी की लगानी है मजाक में नहीं बोल रहा और नीचे उन्होंने दो आप्शन दिया है लाइव रेस और नो रेस यानि की अगर रेस होगी तो वो लाइव स्ट्रीम में सबके साथ होगी वरना छोड़ो क्या लगता है आपको क्या एलविश यादव रजत ला होगे या फिर नहीं